हेलो स्टूडेंट्स, टॉपिक है क्लास 11 का chapter 9 sequence and series. Sequence वाला पार्ट या टेक्स्ट बुक से 9.1 एक्सरसाइज कर चुके हैं, वो सिर्फ कॉन्सेप्ट के लिए था, वहाँ से sequence का कॉन्सेप्ट मिलेगा। अब हम AP शुरू करने वाले हैं क्लास 11 के लिए, लेकिन क्लास 11 के पहले क्लास 10 में भी तो AP था, तो मैं शुरू से ही AP स्टार्ट करता हूँ। एनसीईआरटी बुक या 11 का क्वेश्चन ये सब टच करूंगा। पहले वार्म अप या इंट्रोडक्शन जो बोलिए या रिकेप करिए, ये कर सकता हूँ। AP पढ़ना है, AP मतलब Arithmetic progression, Arithmetic progression. Sequence या series का बात क्या, जो भी series में एक ऐसा समझिए लिखा मैंने 2 देन 5 देन 8, आपको इजी समझ में आया होगा। 2 में 3 प्लस किए तो 5 आया, 5 में 3 प्लस किए तो 8 आया, 8 में 3 प्लस किए तो 11 आया, फिर 11 में 14, इस तरह का ये प्लस हो हो के बढ़ रहा है। इसमें अगर हमने 2 5 8 11 14 लिखा है तो 100% श्योर आप नेक्स्ट टर्म लिख पाओगे। कैसे, इसमें 3 प्लस करके। ओके, फिर इस तरह का बहुत सारा sequence 1 by 1, 1 by 2, 1 by 3, 1 by 4, no doubt आप नेक्स्ट टर्म लिख दोगे 1 बाई 5। एक सिस्टमेटिक में है। ये लीजिए, मान लीजिए 2, इसमें 2 से या 3 से इंटू करता हूँ, 2 3 जा 6, 3 से इंटू करता हूँ, मल्टीप्लाई करता हूँ, 3 18, 80 54। तो इस तरह से बहुत सारा series या sequence निकलता है जो कि एक गेम के तरह है। ये नौकरी वाला एग्जाम में भी इस तरह से series या sequence दिया रहता है। नेक्स्ट टर्म लिखिए, उन सब में से हम पढ़ेंगे ये वाला जिसमें कि प्लस माइनस से, यानी 2 प्लस 3 5, ये डिफरेंस सेम हो, ये डिफरेंस सेम हो, ये डिफरेंस सेम हो, डिफरेंस 3 है, ये सबको AP बोलेंगे। ये नहीं, हम लोग को स्पेशली AP और जीपी पढ़ना है और एचपी भी पढ़ना है, बताऊंगा। और 2 2 3 जा 6, 3 6 जा 18, ये मल्टीप्लाई हुआ है, ये प्लस 3 हुआ था, ये मल्टीप्लाई, ये मल्टीप्लाई वाला चक्कर, इसको हम जीपी बोलते हैं। ये इंट्रोडक्शन दे रहा हूं AP का, जीपी का। तो AP का series ये जो कि प्लस या माइनस से रिलेटेड हो, बताता हूं इस तरह AP का एग्जाम्पल। जैसे एग्जाम्पल ये टू वही लिखता हूँ, two five, two plus three five, eight, eleven, ये सब AP है। और भी वन बोलिए टू थ्री फोर फाइव, ये AP है। यहाँ तक कि आप ऐसा भी कर सकते हैं, थ्री, थ्री से टू माइनस किया, माइनस टू कर रहा हूँ तो वन, फिर माइनस टू कर रहा हूँ तो माइनस वन, फिर माइनस टू कर रहा हूँ माइनस थ्री। इस तरह से प्लस माइनस से रिलेटेड जो सब है उन सबको हम AP कहते हैं। जीपी अलग से पढ़ूंगा, पहले AP के बात कर लूं। क्लास इलेवन में AP को सम से शुरू किया है, सम ऑफ द AP या जो भी हो, तो मैं शुरू से AP का क्लास टेन से कॉन्सेप्ट देना चाहता हूं। इस तरह से AP का एग्जाम्पल ये सब दिया। अब आप जन-, दे-, फिर से बोलता हूं, टू में थ्री प्लस किया फाइव, फाइव में थ्री प्लस किया एट, यानी अगर हम टू इधर सेवन और इधर टू फाइव सेवन ट्वेल्व लिखा तो ये नेक्स्ट टर्म आप श्योर लिख दोगे किस तरह से, टू में फाइव प्लस किया तो सेवन, सेवन में फाइव प्लस किया तो ट्वेल्व, ट्वेल्व में फिर फाइव प्लस करूंगा तो सेवनटीन। ये सिस्टम को AP में बोलते हैं प्लस या माइनस का जो भी हो, या दूसरे भाषा में ये AP में है कब, जब कंसेक्यूटिव ये दोनों टर्म का डिफरेंस इज सेम एज ये दोनों टर्म का डिफरेंस, डिफरेंस इन दोनों टर्म का डिफरेंस, ये डिफरेंस वगैरह इक्वल होने से AP। तो AP का एग्जांपल यहां बता रहा था क्या, टू, टू में फाइव प्लस किया सेवन, फिर प्लस फाइव करो ट्वेल्व, फिर प्लस फाइव करो, जो प्लस कर रहे हैं वही बार बार प्लस करते रहेंगे। ये AP का रूल हुआ, या AP series, इस सिस्टम series को AP बोलते हैं। AP लिखने के लिए general term AP, suppose A, next term A में D प्लस किया D, अगर हमने D प्लस किया तो हमेशा D ही प्लस करते रहेंगे, तब ये AP होगा। A में D प्लस किया, फिर D प्लस करो इसमें तो A प्लस टू डी, फिर D प्लस करो A plus three D, A plus four D, इस तरह से जाता रहेगा ये AP। इस AP में आपको सीख रहा है, क्लास टेन लेवल में ही हूं अभी तक, इस AP में सीख रहा है first term equal to A, और इसको A one equal to A भी बोलते हैं, या term number one equal to A. First term denote ही होता है ए से, और ये डिफरेंस है क्या, डी प्लस किया था हमने, फिर डी प्लस किया था, इसको कॉमन डिफरेंस, Common difference equal to D. First term A, first term denoted by A, common difference D. ये AP का जनरल रूप है, ठीक है बात। इसके बाद इस AP में थोड़ा ये बात ध्यान दीजिएगा, यहाँ फर्स्ट टर्म टी वन या ए वन जो भी जो लिखे कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई ए वन लिखे कोई टी वन लिखे, no problem. A one A two T one T two, चलिए क्या ए वन में ही रखा हूँ, T one equal to A. Term number two या ए नंबर टू भी बोल सकते हैं। Term number two is A plus D. Term number three A plus two D, यहां से लिख रहा हूं, term number one, term number two, term number three, term number four, A plus three D. आप ध्यान देना, टू से ही बात करता हूं। टर्म नंबर टू में ए प्लस एक डी, टर्म नंबर थ्री में टू डी, टर्म नंबर फोर में थ्री डी। इस तरह से टर्म नंबर टेन अगर हमें निकालना हो तो A plus no doubt nine D, four से एक कम डी। इसी सेंस में टी एन निकालूं तो ए प्लस एन से एक कम एन माइनस वन डी, ये nth term of the AP हुआ। ओके, और AP का खास बात ये nth term, तो शुरू पहले nth term से ही रिलेटेड बात करता हूं, क्वेश्चन सब किस तरह से होगा बताता हूं। फाइंड सिक्स्थ टर्म ऑफ, कुछ एक तो लिख देता हूं, टू सेवन फाइव प्लस किया twelve dot dot dot. Find the sixth term, sixth term चाहिए, ऐसा लिख के भी आप सिक्स टर्म निकाल सकते हैं या सिक्सटींथ टर्म, जितना नंबर भी टर्म हो टर्म निकालना है AP में। तो हम लोग लिखेंगे first A equal to two, यानी फर्स्ट टर्म इज टू, ऐसे ही डिनोट करेंगे। डी कॉमन डिफरेंस निकालना भाई अगर AP में है, seven minus two that is five. Okay, A मिल चुका, डी मिल चुका, हमको सिक्स्थ टर्म चाहिए। टी सिक्स लिखे या ए सिक्स लिखे, आप जो भी लिखे। फॉर्मूला है A plus N minus one D. आप बिना फॉर्मूला को लिखे भी कर सकते हैं, किस तरह से कि ए तो A two plus N minus one D, six minus one D यानी फाइव डी, ऐसा लिखता हूं।
ए का value two plus six minus one, D का value five equal to two plus six में से वन या फाइव, फाइव फाइव या ट्वेंटी फाइव यानी ट्वेंटी सेवन। ओके, ये nth term डिराइव किया, ये फॉलो करना अभी फिलहाल। और इसी को, इसी को अगर हम यहाँ सिक्स्थ टर्म चाहिए, सिक्स्थ टर्म या कोई भी term, T six equal to A plus five D, six तो फाइव डी बैठा देना, ए का value two plus five into D का वैल्यू निकाले थे फाइव माइनस टू फाइव आया था, तो two plus twenty five equal to twenty seven. अगर टी नाइनटीन निकालना है तो सिंपली ए प्लस आप एटीन डी लिखो और निकालो। तो ये कॉन्सेप्ट AP का टर्म नंबर निकालने से, ये टर्म से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन कर लेता हूं। यहां क्वेश्चन है find the twentieth term of AP होना चाहिए, ऑफ द AP, कोई भी AP लिख लेता हूं, five seven nine two two का difference dot dot dot. Answer हम लोग करेंगे इस तरह से। ट्वेंटीथ टर्म अगर निकालना है, पहले ए लिखिए किसी भी AP में, A equal to five, D equal to seven minus five, seven minus five equal to two, A और डी मिल गया। Therefore term number twenty, T twenty equal to A plus nineteen D, N minus one D, twenty minus one D, A plus nineteen D, direct लिख रहा, ए का value five plus nineteen into nineteen to D का वैल्यू टू, तो फाइव प्लस थर्टी एट, ये आठ पाँच तेरह फोर्टी थ्री। ये सब टर्म निकालने से रिलेटेड है। कुछ क्वेश्चन यहाँ ऐसा लिखता हूँ AP के लिए कि AP से रिलेटेड एक AP लिखता हूं, जान लीजिए, या ये भी एक कर दूं, find the nth term of कोई एक AP ले लेता हूं, three seven eleven dot dot dot. Nth term चाहिए, ए लिखना भाई three, D seven minus three equal to four, इसलिए T N equal to A plus N minus one D, मतलब ए हुआ आपका three plus N S term ही निकालना है, इसलिए एन एन ही रहेगा, N minus one D, D का value four, three plus four N minus four यानी four N minus one N S term.
तो ये टर्म रिलेटेड हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन सब इस तरह का लिख रहा हूं, ये nth टर्म से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन और भी करूंगा, लिखा हूं। हम तो ये सीख लिया, find the fifth term, seventh term, hundred term, nineteenth term, जितना नंबर भी टर्म AP का निकालना हो तो ए एन इक्वल टू या T N equal to A plus N minus one D से निकल जाता है। इससे रिलेटेड प्रॉब्लम कुछ छोटा छोटा सम जस्ट इंट्रोडक्शन के लिए 11 का कोर्स शुरू करने के पहले ये सब कर रहा हूं। कहां से करूं, यहीं से करता हूं। एक number, which term of the AP is 248, one number question. Which term of the AP is 3, 8, 13 dot dot dot. Which term is 248? यहां से हम लोग ए पहले तो निकाल दो भाई, ए थ्री और D equal to eight minus three five. Question है व्हिच, ये कितना नंबर टर्म है, लिखेंगे let T N equal to two forty eight, two forty eight. T N माने A plus N minus one D equal to two forty eight. N का वैल्यू निकालना है, कितना नंबर टर्म है मतलब एन का वैल्यू निकालना है। ए का वैल्यू है three plus N minus one, D का value five equal to two forty eight. ये फाइव एन माइनस वन ये वाला रखा, five N minus one, three उधर ले जाता हूँ, two forty eight minus three equal to two forty eight से थ्री किया five. This imply n minus one equal to two forty five by five, यानी n minus one equal to five four जा ट्वेंटी, चार बचा फोर्टी फाइव, फाइव नाइन बार में, ठीक। तो नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव रहा फोर, नाइन फोर जा डिवाइड कर लेता हूँ, फाइव फोर जा ट्वेंटी बचा four, forty five, five nine जा forty five, forty five. N equal to 49 plus 1, that is 50. Therefore, 50th term, which term? ये, ये ऐसा भी लिख सकते हैं, 248 is 50th term. तो ये टर्म्स टी एन रिलेटेड क्वेश्चन सब, सब कुछ एक बार रिकेप कर लेता हूं, यही मकसद है। क्वेश्चन नंबर 1 में सिखाया ये कितना नंबर टर्म है भाई, इससे आप एन निकाल लेना। एक नंबर बात ये हुआ इंट्रोडक्शन में या प्राइमरी बेसिक कॉन्सेप्ट में, टेन से रिलेटेड कॉन्सेप्ट में, जो भी बोलो। क्वेश्चन नंबर 2 इस तरह का भी क्वेश्चन आता है, इज 68 a term of the AP, क्या इस AP का 68 कोई टर्म है? अच्छा करके देखता हूं, ten sorry seven ten thirty dot dot dot. A तो पहले निकाल ही लो भाई, ए और डी है आपका ten minus seven, ten minus seven मतलब थ्री, क्वेश्चन है ये क्या कोई टर्म है कि नहीं? हम सपोज करेंगे, चलो भाई हाँ है, let T N equal to sixty eight imply A plus N minus one D equal to sixty eight. बिल्कुल वही जैसे इसमें कहते हैं ये कितना नंबर टर्म है, तो हम सोच रहे हैं ये 68 कितना नंबर टर्म है ये निकाल के देखूं। अगर ठीक ठीक बताता हूं कैसे ये कंक्लूजन निकलेगा कि है या नहीं है। तो इस तरह से ए का वैल्यू सेवन प्लस डी का value three n minus one equal to sixty eight, तो three n minus one equal to sixty eight minus seven, three n minus one equal to sixty one, sixty eight से सेवन गया sixty one, sixty one, n minus one equal to या three n, n minus one equal to sixty one by three. ये तो कैंसिल ही नहीं जाता है। जब कैंसिल नहीं जाता है तो n का वैल्यू या n का वैल्यू आप अगर इस तरह से देखोगे sixty one by three plus one उधर भेज दिए sixty one plus three by three यानी सिक्सटी फोर बाई थ्री। ये n का वैल्यू रेशनल नंबर फ्रैक्शन में आया। अगर 68 कोई टर्म होता तो n का वैल्यू नेचुरल नंबर निकलता, 5 6 10 11 जो भी। n का वैल्यू नेचुरल नंबर नहीं निकला, यानी 68 कोई भी टर्म इसका नहीं है। बात समझ रहे हैं? पहले क्लास में ही, पहला वीडियो में ही बताया था sequence is a function from natural number to real number. तो n का वैल्यू हमेशा नेचुरल नंबर होना पड़ेगा कितना नंबर टर्म जानने के लिए। n का वैल्यू फ्रैक्शन में आए या नेगेटिव में आए तब ये टर्म नहीं है। हम लोग लिखेंगे 68 is not a term of the given, of the given AP. Okay बात ये नंबर 2 इसलिए कर लिए। बात कर रहे हैं nth term से रिलेटेड जो फॉर्मूला हमने डिराइव किया उससे कितना कितना छोटा मोटा क्वेश्चन सब ये सब कर लेता हूं, फिर एक्सरसाइज या क्लास 11 का टेक्स्ट बुक शुरू करूंगा। 3 नंबर बात है, how many terms are there in the AP? 7, 10, 13, 43। यहां दिया हुआ है T N is 43। How many terms are there, कितना टर्म है? ये लास्ट टर्म 43 दिया हुआ है, ये तो लिख दो पहले 7 और डी लिख दो seven ten minus seven three. T N equal to, T N equal to A forty three, A plus N minus one D equal to forty three, A का वैल्यू है seven plus N minus one, D है three equal to forty three, Three n minus one equal to forty three minus seven, three n minus one equal to ये थर्टीन से सेवन गया सिक्स, थर्टी सिक्स, ठीक है, छः सात तेरह तीन हाथ में एक तीन एक चार, n minus one equal to thirty six by three, a minus one equal to बारह तेरह छत्तीस, n equal to thirteen, n equal to thirteen आया, यानी ये थर्टीन नंबर टर्म है। क्वेश्चन था भाई इसमें कितने टर्म है, एक दो तीन चार पाँच गिन के कितने टर्म है, ये थर्टीन नंबर टर्म आया। Therefore how many terms are there, लिखेंगे हम लोग देयर आर थर्टीन टर्म्स। सब रिलेटेड क्वेश्चन है, एक ही टाइप का, लेकिन सिर्फ बोलने या क्वेश्चन पूछने का स्टाइल अलग। ओके, और एक बात, एक दो बात और यहां कर लेता हूं, जो इलेवन के लिए भी नो डाउट हंड्रेड परसेंट जरूरी है। सिर्फ इलेवन का टेक्स्ट बुक करके कंप्लीट कॉन्सेप्ट नहीं दिया जा सकता है, इसलिए ऐसा लिया हूं। Which term of the AP is first negative term, लीजिए क्वेश्चन था ये टर्म है कि नहीं, व्हिच टर्म, ये कितना नंबर टर्म है, एक नंबर बात। सिक्सटी एट टर्म है कि नहीं, ये हुआ एक बात। इसमें लास्ट तक फोर्टी थ्री दिया है तो कितना टर्म है वो एक रहा। अब ये व्हिच टर्म, इस AP का कौन सा पहला नेगेटिव टर्म होगा। नेगेटिव टर्म का बात तभी आएगा जब series डिक्रीजिंग में रहेगा, कमते रहेगा। तो यहां भी फोर में भी पहले लिख लेता हूं ए इक्वल टू ट्वेंटी फोर और D equal to twenty three one by four minus twenty four. Second minus first करेंगे, जैसे करना है आप कीजिए। इस तरह से फ्रैक्शन वाला इजी में भी कर सकते हैं, अगर आप मिक्स फ्रैक्शन को तोड़ के करोगे तो भी चलेगा। फोर फोर थ्री जा ट्वेल्व, वन थर्टीन का थ्री कैरी वन, फोर टू जा एट वन नाइन, नाइन्टी थ्री माइनस ट्वेंटी फोर, ठीक। तो चार तिया बारह एक तेरह के तीन हाथ में एक, चार आठ एक नौ, फिर नाइन्टी थ्री माइनस फोर एलसीएम लिए, फोर से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, फोर फोर जा सिक्सटीन कैरी वन, फोर टू जा एट वन नाइन, तो ये आ जाता है ninety three minus ninety six minus three by four, D निकला हम लोग का। ओके, अब बात करना है, ए निकाल चुके, डी निकाल चुके, क्वेश्चन है इसका कौन सा टर्म पहला नेगेटिव टर्म कौन सा है। तो लेट ऐसा लिखता हूं, T N is less than zero negative term. T N मतलब, टी एन मतलब A plus N minus one D is less than zero. A निकाला हमने twenty four plus N minus one D का value minus three by four is less than zero.
ठीक है, 24 ये नेगेटिव है तो उसी को उधर भेज देता हूं, three by four n minus one. ये क्रॉस मल्टीप्लाई कर दूं, फोर फोर जा सिक्सटीन, सिक्सटीन कैरी वन, फोर टू जा एट, नाइन्टी सिक्स लेस देन थ्री। ये साइन के लिए कंफ्यूज मत होना, इस नेगेटिव को, ये माइनस था ना, इस नेगेटिव को उधर भेजा, इसीलिए बड़ा वाला साइड में आया। तो फोर से क्रॉस मल्टीप्लाई किए, इनइक्वालिटी में क्रॉस मल्टीप्लाई होता है पॉजिटिव टर्म से, नेगेटिव टर्म से करने से इनइक्वालिटी को चेंज करना पड़ता है, ग्रेटर देन को स्मॉलर देन, स्मॉलर देन को ग्रेटर देन करना पड़ता है। तो ये किए हैं 96, ये एन माइनस वन। थ्री से भी डिवाइड कर सकते हैं, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री टू जा six, less than n minus one. ये एन को भी ले आ देता हूं थर्टी थ्री एन, यानी एन आपका आया greater than thirty three, n is greater than three, negative term, negative term ये इक्वल टू जीरो देने से यहां मीनिंग निकलता है thirty three number term is zero, therefore thirty fourth term is first negative term. तो इस तरह से टर्म से रिलेटेड क्वेश्चन और भी लिख रहा हूं, देखिए ये नेक्स्ट क्वेश्चन है related, which term of the sequence ये 12 plus eight I, eleven plus six I, ten plus four I, ये सब क्वेश्चन देख लूं ठीक लिखा हूं, 12 plus eight I, eleven plus six I and ten plus four I, R D Sharma से लिखा हूं, is purely real and purely imaginary. पहले हमने किया था जो फर्स्ट नेगेटिव टर्म कौन सा था, अब यहां देख रहा हूं फर्स्ट नेगेटिव टर्म नहीं, first imaginary term real term का बारे में बात है। इस sequence में दिखाता हूं सॉल्यूशन में फर्स्ट टर्म इज ए मतलब 12 plus eight I, common difference 11 plus six I minus 12 plus eight I, second term minus first term, तो 11 plus six I minus twelve minus eight I equal to 11 से 12 गया माइनस वन, सिक्स से एट गया माइनस टू आई, ये डी निकला। हमें ज्ञात करना है, मालूम करना है कितना नंबर टर्म प्योरली रियल होगा और कितना नंबर टर्म प्योरली इमेजिनरी होगा इस series में या इस sequence में। हम लोग निकालेंगे टी एन इक्वल टू, सबसे पहले T n equal to A plus n minus one D. A का वैल्यू मालूम है हमें twelve plus eight I plus n minus one D का वैल्यू है minus one minus two I.
Okay, 12 plus eight I, ये दोनों माइनस कॉमन दे देता हूं, n minus one, one plus two I. जहां तक रियल और इमेजिनरी के बारे में हम बात करेंगे तो पहले कॉम्प्लेक्स नंबर का स्टैंडर्ड फॉर्म तो लिख दूं। स्टैंडर्ड फॉर्म का मतलब हुआ ए प्लस आई बी के रूप में, तो पहले इसे लिख लूं। टी एन निकाल रहा हूं, ए प्लस आई बी के रूप में लिखना चाहता हूं इस तरह से, 12 plus eight I minus n minus one into one minus two I n minus one. Multiply किया, पूरा टुकड़ा टुकड़ा नहीं करके एन माइनस वन से ही वन को मल्टीप्लाई कर दिया, एन माइनस वन से ही टू आई को मल्टीप्लाई कर दिया। अच्छा, अब आई वाला पार्ट इधर है, 12, ये बात लिख देता हूं, 12 minus n minus minus plus one plus, अब रहा आई वाला बात, आई कॉमन दे देता हूं, रहता है यहां 8 minus two n minus one, correct है तो देख लीजिए, 12 minus n plus one, I common दिया 8, यहां माइनस है, आई कॉमन दिए थे सिर्फ, तो 2 बचा, एन माइनस वन बचा, तो 12 plus one thirteen minus n plus I, इधर हो जाता है 8 minus two n plus two, two n plus two, I common है, thirteen minus n plus I, eight और two, ten minus two n. Okay, यहीं से सिर्फ हो जाएगा काम। ये टी एन हमने निकाला। Which term of the sequence is purely real, एक number, for purely real we have, ये टर्म प्योरली रियल होने के लिए इमेजिनरी पार्ट जीरो होना पड़ेगा। We have ten minus two n equal to zero, imply two n equal to ten, मतलब n equal to five. Therefore fifth term is purely real. Purely real मैंने आई पार्ट नहीं रहेगा। और फॉर इमेजिनरी यहां दिखा देता हूं, for purely imaginary, for imaginary या purely imaginary. For purely imaginary होने के लिए ये पार्ट जीरो होना चाहिए था। 13 minus n equal to 0 imply n equal to 13, therefore thirteenth term, thirteenth term is purely imaginary, is purely imaginary.
तो ये सब टी एन से रिलेटेड कुछ सम था, और भी इसमें सम करेंगे। इस वीडियो में यहीं तक करता हूं। प्लीज पसंद आया हो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, शेयर करिएगा। तो बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you. अगला वीडियो के लिए तैयार रहिए।